हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने गिट के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। और इस पर अभी तक हमने देखिए 27 वीडियोस को अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने ये पूरी प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो इसको पूरा एक्सेस करो, तभी आप गिट बहुत अच्छी तरह से सीख पाओगे। ओके, आज हम चलिए कुछ सीखने वाले हैं forking के बारे में। fork क्या होता है? ओके, देखिए तो होता क्या था, अभी तक हम लोग जो काम करते थे, हम लोग क्या करते थे, अपनी रिपोजिटरी खुद बना करके अपनी ही रिपोजिटरी में कोड को पुश या पुल किया करते थे, है ना। अपने लास्ट वीडियो में आपने सीखा था कि हम लोग किस तरह से किसी भी रिपोजिटरी को क्लोन करते हैं। तो अभी तक हमें ये तो पता है कि हम लोग किस तरह से रिपोजिटरी को क्लोन करते हैं, और क्लोन करने के बाद हम लोग क्या करेंगे यार, हम लोग उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे। मॉडिफाई करने के बाद जो भी हमारा कुछ चेंज होगा उसको हम फिर से अपने रिमोट पर पुश कर देंगे, वहां पर जहां पर हमने, जहां से हमने क्लोन किया था, है ना। तो अभी तक जो भी हम लोग कोड को पुश या पुल कर रहे थे वो हम लोग अपनी खुद की रिपोजिटरी में कोड को पुश या पुल किया करते थे। लेकिन सपोज कोई ऐसा आपको रिपोजिटरी मिले जो आपकी रिपोजिटरी ना हो, बल्कि किसी दूसरे पर्सन की रिपोजिटरी हो, है ना। अगर आपको ओपन सोर्स के बारे में पता है जहां पर कई सारे लोग एक प्रोजेक्ट पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, है ना। जैसे लेट से मैं कुछ यहाँ पर सर्च कर देता हूँ GitHub, लेट से मैं लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ GitHub, लेट से पांडास हमने लिख दिया, कुछ भी ऐसे लिख दिया हमने। तो एक हमारे पास यहाँ पर देखिए ये पांडास की रिपोजिटरी आ गई, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अब ये हमारे पास इतनी बड़ी रिपोजिटरी है, है ना, और यहाँ पर इशू का ऑप्शन दिख रहा है आपको, देखिए। तो यहाँ पर जाके आप क्या कर सकते हैं, इन इशू को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे कि आपको पहले ये पूरा पूरा कोड आपके अपने सिस्टम पर चाहिए। मान लीजिए कि आपको ये पूरा कोड अपने सिस्टम पर चाहिए, तो आपने, आप क्या करेंगे, क्लोनिंग का कॉन्सेप्ट यूज करके यहाँ से इसकी लिंक कॉपी करके और आप इस पूरे पूरे कोड को अपने लोकल रिपोजिटरी यानी कि सिस्टम में अपने रख लेंगे। फिर क्या करेंगे, आप मान लीजिए कुछ इसमें ऐड कर रहे हैं, कुछ इसमें चेंज कर रहे हो, चेंज करने के बाद आपने अपने कोड को स्टेज करके कमिट कर दिया, लेकिन वो, वो चेंज अभी आपके लोकल लोकल रिपोजिटरी में है, आपके सिस्टम पे है। अब अगर आपको वो चेंज आपको इस रिपोजिटरी में पुश करना है तो आप तो ऐसा कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये रिपोजिटरी जो ये पांडास रिपोजिटरी है ये आपकी रिपोजिटरी नहीं है, ये रिपोजिटरी को किसी दूसरे पर्सन ने बनाया है। तो आप इस रिपोजिटरी में कैसे पुश करोगे? हाँ, अगर इस बंदे ने जिसने ये रिपोजिटरी बनाई है, ये देखिए उनका यूजर नेम यहाँ पर है, पांडास हाइफन डेव, अगर इस बंदे ने आपको ये राइट दिया है, आपको एक्सेस दिया है कि हाँ आप डायरेक्ट इस रिपोजिटरी में कोड को पुश कर पाओ, तब तो बहुत अच्छा है। सिंपली आप यहाँ से क्लोन कर लो और क्लोन करने के बाद कोड में कुछ मॉडिफिकेशन करो, मॉडिफाई करने के बाद यहाँ पर पुश कर दो। लेकिन हमें तो राइट नहीं है ना, हमें तो एक्सेस नहीं है कि हम अपनी इस रिपोजिटरी में कोड को पुश करें, हमें ये एक्सेस नहीं है, हमारे पास ये राइट ही नहीं है। तब हम क्या करेंगे? तो आप बताइए कि अगर जब हम इस रिपोजिटरी में अपने मॉडिफाइड कोड को पुश कर ही नहीं सकते तो हम इस रिपोजिटरी को क्लोन करके क्या करेंगे? कुछ भी नहीं, मेरे कुछ, कुछ भी काम का नहीं है। तो हमेशा आप ध्यान रखना, कभी भी अगर आपको एक्सेस नहीं है इस रिपोजिटरी का, एक्सेस इन द सेंस कि अगर आपको ये अलाउ नहीं है कि आप इस रिपोजिटरी में डायरेक्ट कोड को पुश कर पाओ, तो कभी भी आप इस रिपोजिटरी को क्लोन यहां से मत करना। हमने क्या बोला कि कभी भी आप रिपोजिटरी को क्लोन ऐसे मत करना, बल्कि आप क्या कर सकते हो कि आप इसकी एक कॉपी बना लो। कॉपी बनाने का मतलब ये है, कुछ आप ऐसा करोगे कि इसकी पूरी पूरी कॉपी, जो ये पूरी पूरी रिपोजिटरी है, इसकी पूरी पूरी कॉपी आपके, अ, GitHub अकाउंट के लिए अवेलेबल हो जाए। हमने क्या, जैसे देखिए आपने अपने एक, यहाँ पर GitHub अकाउंट में कई सारी रिपोजिटरीज बना के रखी है। आप क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसा काम करो कि वो रिपोजिटरी जिसको भी आप क्लोन करना चाहते हो, जिसमें भी आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, उसको आप अपने यहाँ लोकल सिस्टम में ला लो। लोकल मतलब आपके ये लोकल सिस्टम में नहीं, अपने इस GitHub अकाउंट के लिए बना लो एक कॉपी, और फिर उस रिपोजिटरी को आप क्लोन करो, है ना। अभी जो हमने आपको ये रिपोजिटरी दिखाई थी, ये रिपोजिटरी बहुत बड़ी है, इसको क्लोन करने में टाइम लगेगा। मैं एक काम कर लेता हूँ, हमारे पास एक और अकाउंट है। अभी जो ये हमारा अकाउंट है, आप देखिए कि जो इस अकाउंट का हमारा यूजर नेम है, मैं कोई भी रिपोजिटरी ओपन कर लेता हूं, देखिए हमारे इस अकाउंट का यूजर नेम जो है ये Vashishth Singh 2 नाम से है। हमारा एक और अकाउंट है GitHub पर, मैं इसको यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, हमने उसको भी लॉगिन करके रखा है और इसका यूजर नेम है Vashishth Singh, उसमें इसमें डिफरेंस है, तो ये हमारा दूसरा अकाउंट है। अब मान लीजिए कि ये जो सिंपल सी हमने रिपोजिटरी यहाँ पर बनाई है अपने दूसरे अकाउंट में, इसको मुझे चाहिए मुझे इस वाले अकाउंट में, है ना। देखिए, तो अगर मान लीजिए हमने इस रिपोजिटरी को क्लोन कर लिया यहाँ से, तो हम तो इस रिपोजिटरी में पुश अपने कोड को नहीं कर पाएंगे। और वैसे भी अभी अभी हमने आपको बताया कि जब भी आपको अगर एक्सेस ना हो, इस रिपोजिटरी में आप अलाउड ना हो, मतलब जब भी आप किसी दूसरे की रिपोजिटरी में कोड को पुश करने के लिए आप एलिजिबल नहीं हो, तो आप इसको ऐसे क्लोन नहीं करना, आपको ऐसे क्लोन नहीं करना है। तो आप क्या कर सकते हो कि अगर आपको इस वाली रिपोजिटरी में कुछ कंट्रीब्यूट करना है, देखिए आप क्या कर रहे हैं, आप इस रिपोजिटरी को क्लोन करने वाले हैं, किसी भी वजह से क्लोन करने वाले हैं। आप अपने कोड को मॉडिफाई करोगे, फिर कमिट करोगे और एट द एंड आप अपना चेंज इस वाली रिपोजिटरी में चाहोगे, है ना, जहां से आपका सोर्स है। देखिए जहां पर आपका सोर्स है उस वाली रिपोजिटरी में आप चाहोगे कि आपका कोड पहुंच जाए, है ना। जैसे मान लीजिए आप इस पांडास वाली रिपोजिटरी को अपने इस सिस्टम में किसी भी, मतलब इस अकाउंट में किसी भी तरह से ला लेते हो, उसके बाद आप जो भी इसमें चेंज करोगे तो बाद में आप चाहोगे ना कि वो चेंज आपके इस रिपोजिटरी में आए, ना कि वो आपकी वाली, अ, किसी कॉपीड रिपोजिटरी में हो, है ना। तो बेस्ट ऑप्शन क्या हो सकता है कि जैसे मान लीजिए मैं एक छोटी रिपोजिटरी को बताता हूँ, इस रिपोजिटरी में आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, ये दूसरे की मान लीजिए रिपोजिटरी है, है ना, ये हमारा दूसरा अकाउंट है, तो मान लीजिए ये दूसरे की रिपोजिटरी है, तो आप यहाँ से इस रिपोजिटरी को क्लोन नहीं करेंगे। इंस्टेड आप क्या करेंगे कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है, fork का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ से अभी आप नहीं करेंगे। आप क्या करिए, इसका यूआरएल कॉपी कर लीजिए यहाँ से, जिस भी रिपोजिटरी को आप चाहते हो। तो दो मीडियम हो सकता है, या तो आपको ये यूआरएल कहीं से मिल जाए या आपको इसकी लिंक चाहिए इस रिपोजिटरी की, है ना। फिर आप क्या करो, आप अपने अकाउंट में आओ, यहाँ पर आओ, है ना। ये देखिए, ये हमारा एक दूसरा अकाउंट है जिस पर अभी तक हम काम कर रहे थे, है ना। ये हमारा इसका Vashishth Singh 2 वाले में, तो आप यहाँ पर आओ और जो भी यूआरएल आपने कॉपी किया था उसको यहाँ पर पेस्ट कर दो अपने अकाउंट में आने के बाद। तो वो रिपोजिटरी देखिए आ गई और यहाँ बता रहा है कि ये रिपोजिटरी जो है ये इस यूजर से बिलोंग करती है, यहाँ पर भी आपको दिखा रहा है। तो आप यहाँ fork में आओ, है ना। fork में आपको कहाँ जाना है, उस रिपोजिटरी में जाने के बाद अपने अकाउंट से। तो जब आप यहाँ पर fork कर लोगे तो जो ये वाली रिपोजिटरी इस यूजर के अकाउंट में है, इसकी एक कॉपी आपके इस अकाउंट यानी कि Vashishth Singh 2 वाले में आ जाएगी। तो मैं यहाँ पर fork कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर fork क्या है, अभी जीरो है, मैं इसको यहाँ से fork कर लेता हूँ। अब ये रिपोजिटरी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा इस तरह से टाइम लगाएगा और जैसे ये हमारा सब कुछ हो जाता है तो देखिए वो उसकी एक कॉपी, हाँ इसकी अब एक कॉपी आपके सिस्टम में आ चुकी है। और यहाँ पर आप यूजर नेम देखिए Vashishth Singh 2 आ गया है और आपके इस यूजर यानी इस अकाउंट के अंदर ये रिपोजिटरी आ गई। और यहाँ पर देखिए लिखा है ना फॉर्क्ड फ्रॉम Vashishth Singh, ये Vashishth Singh रिपो की यूजर के रिपोजिटरी से fork की गई है। और वैसे भी अब अगर अपने इस अकाउंट में यहाँ प्रोफाइल पर जाओ, अपने प्रोफाइल पर और रिपोजिटरी में जाओ तो आप उसको सर्च करो। ये देखिए आप यहाँ पर सर्च करिए नीचे, ये देखिए यहाँ पर आ गई है ये रिपोजिटरी। तो इसको हमने बनाया नहीं, जब हमने इस वाली रिपोजिटरी को fork कर लिया अपने अकाउंट से तो ये वाली रिपोजिटरी हमारे यहाँ पर आ गई है, है ना।
अब जब ये वाली रिपोजिटरी यहाँ पर आ गई, आपके अकाउंट में आ गई है, ध्यान से देखिए, तब आप इस रिपोजिटरी को यहाँ से क्लोन करिए और इसका यूआरएल आप देखिए, मैं यहाँ पर आपको पेस्ट करके दिखाता हूँ। इसका यूआरएल यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, Vashishth Singh 2, यानी कि ये रिपोजिटरी आपके अकाउंट के लिए आ गई है। तो जब आप इसको क्लोन करोगे तो जो भी आपके अपने लोकल रिपोजिटरी में सिस्टम में आप मॉडिफाई करके आप कोड पुश करोगे तो आप अपने कोड को यहाँ पर पुश करोगे अपनी रिपोजिटरी में। ये रिपोजिटरी आपके अकाउंट के लिए अवेलेबल हो गई, तो यहाँ पर आप कोड को पुश करोगे। तो मैं क्लोन करने के लिए सिंपली यहाँ पर इसका पाथ कॉपी कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर आता हूँ। यहाँ पर आने के बाद सिंपली मैं गिट बैश ओपन कर लेता हूँ और गिट बैश ओपन करने के बाद मैं क्लोन का कॉन्सेप्ट जो हमने पिछले वीडियो में अपने सीखा था उसको मैं यहाँ पर यूज कर लूँगा। और उसके लिए हमें सिंपली क्या करना पड़ता है, हमें लिखना पड़ता है कुछ कमांड, हमें लिखना पड़ता है गिट क्लोन और यूआरएल जो अभी हमने कॉपी किया उसको हम सिंपली यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और लेट्स से मैं यहाँ पर इसको नाम दे दे रहा हूँ इस रिपोजिटरी को, ये हमारा कुछ पजल गेम था, तो मैं यहाँ पर जावा पजल गेम नाम से एक फोल्डर बना लूँगा। मैंने इंटर कर दिया तो यहाँ पर एक फोल्डर बन जाएगा, देखिए जावा पजल गेम नाम से, और वो रिपोजिटरी क्लोन होके यहाँ पर आ जाएगी। ओके, तो देखिए यहाँ पर ये रिपोजिटरी क्लोन होके आ गई। मैंने इसको बंद कर, मैं इसके अंदर जाता हूँ तो देखिए ये पूरी पूरी रिपोजिटरी हमने क्लोन कर लिया है। अब हम यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं कोड को। तो ये जो पजल डॉट जावा वाली फाइल है इसको मैं ओपन करता हूँ। तो अब ये क्योंकि ये गेम है तो इसमें हम कुछ चेंज तो कर नहीं सकते, मतलब करने को तो कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर चेंज नहीं करूँगा। देखिए ये पूरा पूरा गेम यहाँ पर बना है। अब आप क्या करेंगे, इस पूरे पूरे कोड को समझेंगे। अगर आप कुछ लगा कि नहीं हम मॉडिफाई कर सकते हैं, कुछ नया फीचर ऐड कर सकते हैं, तो आप ऐड करिए, है ना। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इस रीडमी फाइल को ओपन कर लेता हूँ। और मैं रीडमी फाइल को ओपन करने के लिए शायद ये विजुअल स्टूडियो कोड से ओपन होगा, मैं अदर ऑप्शन में ये दिख नहीं रहा है। ओके, मैं विजुअल स्टूडियो कोड से इस फाइल को ओपन कर लेता हूँ और मैं इसमें कुछ मॉडिफाई कर देता हूँ। ओके, तो ये फाइल देखिए हमारे यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन हो गई है। मैं इसमें कुछ ऐड कर देता हूँ। मैं यहाँ पर एक और कमेंट ऐड कर देता हूँ, जस्ट फॉर टेस्टिंग, कुछ भी हमने लिख दिया, इसको मैं सेव कर देता हूँ। ओके, और जैसे ये हमारा हो जाए सिंपली मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब आपने क्या किया, आप इसको ऐसे समझिए कि आपने इस पूरे प्रोजेक्ट को समझा, इसमें कुछ बग थे, कुछ इशू, इशू थे, आपने उनको रिजॉल्व कर दिया। अब आपको ये कोड कहाँ पर पुश करना पड़ेगा, जब आप ये कोड पुश करोगे तो आप अपनी रिपोजिटरी में पुश करोगे और यहीं पर गिट बैश ओपन करना आप, है ना। आप यहाँ पर लिखोगे गिट स्टेटस, तो क्या बता रहा है, रीडमी जो फाइल थी वो मॉडिफाई की गई है। तो इसको आप क्या करिए, स्टेज कर दीजिए और स्टेज करने के बाद आप इसको सिंपली कमिट कर दीजिए। तो मैंने लिखा गिट कमिट हाइफन एस, लेट से मैं लिख देता हूँ टेस्टिंग। ओके, कुछ भी मैंने लिख दिया सिंपल। अब क्या आप करोगे, आप लिखोगे यहाँ पर देखिए क्या है, आ, यहाँ पर आपका ओरिजिन सेट है तो आप लिखोगे गिट रिमोट, गिट पुश करना है आपको, git push minus U origin master branch को आप सिंपली यहाँ पर पुश कर दीजिए। तो जो आपने एक लाइन का कोड ऐड किया वो कहाँ चला जाएगा, रिमोट पर पहुंच जाएगा, लेकिन वो आपकी रिपोजिटरी में होगा। जहां से आपने रिपोजिटरी को fork किया था वहां पर वो चेंज नहीं जाएगा। मैं सिंपली इन सारी चीज़ों को कट कर देता हूं और यहां पर आइए मैं इसको रिफ्रेश करता हूं। तो ये जो आपने अभी अभी चेंज किया रीडमी फाइल में, देखिए यहाँ पर आपका ये आ चुका है टेस्टिंग। आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करिए तो आपको वो बता भी देगा कि हाँ आपने क्या किया है। देखिए वो बता रहा है कि आपने इन फाइल, इन दो लाइंस को ऐड किया है, है ना। एक सेकंड मैं इसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर और मैं रीडमी फाइल को ओपन करके देखता हूँ यहाँ पर क्या क्या है। ओके, ये देखिए, तो यहाँ पर हमने जो ये ऐड किया था वो यहाँ पर आ चुका है। अब देखिए आपने क्या किया कि आपने इस रिपोजिटरी को fork करके इसमें कंट्रीब्यूट तो किया, लेकिन जो ये आपने ऐड किया एक लाइन का कोड, ये कहां पर जाना चाहिए था? ये वहां पर जाना चाहिए था जहां से आपने इसको fork किया था। यानी कि अगर मैं इस वाले अकाउंट को दिखाऊं तो आपने इस वाले अकाउंट से इस रिपोजिटरी को fork किया था, लेकिन अगर आप यहां पर इसको रिफ्रेश करके इसकी रीडमी फाइल को देखिए तो देखिए यहां पर अभी भी चेंज नहीं है। वो चेंज आप चाहते हो कि इस रिपोजिटरी में आए, ओरिजिनल रिपोजिटरी में आए वो चेंज, है ना। और यही तो आपका पर्पज था, है ना। देखिए जब भी आप ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में कंट्रीब्यूट करना चाहते हो, ओपन सोर्स क्या होता है आई होप कि थोड़ा बहुत आपको इसको नॉलेज होगा। इसमें हम लोग करते क्या हैं कि जैसे मान लीजिए किसी बंदे ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, है ना, और उसने अपने प्रोजेक्ट को इस GitHub अकाउंट में डाल दिया इस तरह से, और इसमें कुछ इनकम्प्लीट फीचर हो सकते हैं, है ना, या कुछ नए नए फीचर्स ऐड करने के लिए बचे हो सकते हैं। और अगर वो बंदा चाहता है कि नहीं आप इस प्रोजेक्ट में आप कंट्रीब्यूट करो, तो आप कैसे कंट्रीब्यूट करोगे? आप जाओगे पहले इसको fork करोगे, fork करने के बाद इसकी ये कॉपी आपके इस तरह से रिपोजिटरी में आएगी, और आपकी रिपोजिटरी में इस तरह से आने के बाद आप प्रोजेक्ट, आप अपने फीचर को ऐड करोगे, जो कुछ भी करना रहेगा, और ऐड करने के बाद अपने चेंज को आप अपनी रिपोजिटरी में पुश करोगे। लेकिन ये जो चेंज है ये कहाँ पर जाना चाहिए था? ये तो इस वाले अकाउंट में जो ये रिपोजिटरी है यहाँ पर आना चाहिए। तब आप क्या करोगे, आप सिंपली यहाँ पर ये सब कुछ करने के बाद जब आपका ये सब हो जाए तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है Pull Request का ऑप्शन। किसका ऑप्शन दिख रहा है? Pull Request का ऑप्शन। और जब आप यहाँ से Pull Request जनरेट कर दोगे तो ये रिक्वेस्ट कहाँ पर चली जाएगी? ये रिक्वेस्ट इस अकाउंट के जो, जो इस अकाउंट का होल्डर है, ये यूजर को पता चलेगा कि हाँ Vashishth Singh टू ने इस वाले अकाउंट से एक Pull Request pr जनरेट की गई है। Pull Request को साथ साथ में pr रिक्वेस्ट बोलते हैं, pr बोलते हैं। तो आप तो क्या होगा कि जब आप यहाँ से अपने इस अकाउंट से यहाँ से Pull Request जनरेट कर दोगे तो जो ये अकाउंट होल्डर है, जो हेड है इस रिपोजिटरी का, उसको पता चल जाएगा कि हाँ यार Vashishth Singh 2 अकाउंट से एक Pull Request आई है और यहाँ पर वो दिखेगा। फिर ये क्या करेगा, as a, as a holder of this account वो इस Pull Request पर जाएगा और चेंजेस को देखेगा, चेंजेस को ध्यान से देखेगा, समझेगा और उसको लगेगा कि हाँ यार आप जो Vashishth Singh 2 यूजर ने कोड को कंट्रीब्यूट किया है वो रियली में एक अच्छा कोड है जिसको मैं चाहता हूं कि वो हमारी इस रिपोजिटरी में आ जाए। तो क्या करेगा, आपके Pull Request को वो एक्सेप्ट करके अप-, आपके कोड को अपनी इस रिपोजिटरी में मर्ज कर देगा। समझ बात आई? तो इस तरह से आपका जो कंट्रीब्यूशन होगा इस रिपोजिटरी के लिए यहां पर आ जाएगा, है ना। तो Pull Request कैसे जनरेट करेंगे? Pull Request जनरेट करने के लिए जब आप अपना काम कर चुके हो तो यहाँ पर आओ, यहाँ पर सिंपली Pull Request वाले ऑप्शन पे क्लिक करो और यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा है न्यू Pull Request. यहाँ पर न्यू Pull Request का ऑप्शन देख लो। अब देखो जब आप ये सब करोगे आपको सब कुछ बताएगा कि जो बेस रिपोजिटरी है ये Vashishth Singh है, है ना, और मास्टर ब्रांच में आपने कंट्रीब्यूट करके किया है, और ये आपकी जो हेड रिपोजिटरी, आपकी जो रिपोजिटरी है ये Vashishth Singh 2 यूजर में है, है ना। और सिंपली आप यहाँ पर आओगे तो आपको दिखाएगा कि आपने क्या-क्या काम किया है, है ना। और फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर सारी चीज़ों को देखो, समझो, और यहाँ पर कुछ ज़्यादा समझने लायक होता नहीं है। हाँ, कॉन्फ्लिक्ट्स आ सकते हैं, ओके, तो कॉन्फ्लिक्ट आपको रिजॉल्व करना पता है, है ना। हाँ, फिर आप यहाँ से क्या करिए, क्रिएट पुल, अ, Pull Request का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर कुछ मैसेज लिख दीजिए, टेस्टिंग इसको रहने दीजिए, लीव या कमेंट, यहाँ पर लीव या कमेंट कर दीजिए, अ, just for testing please, uh, C O N S I consider it, okay. हमने ऐसे कुछ दिया। और फिर से आप क्या करिए, यहाँ पर क्या करिए, यहाँ पर क्रिएट Pull Request पे क्लिक कर दीजिए, है ना। अब देखिए जब आप, अ, अ, Pull Request के जनरेट कर दोगे तो यहाँ पर आपको सब कुछ देखिए मिल रहा है, आपको जो भी कुछ भी आपने यहाँ पर मैसेज वगैरह दिया होगा, है ना। और यहाँ पर देखिए कह रहा है this branch has no conflict with the base branch. अगर कॉन्फ्लिक्ट होता तो ये सारा का सारा चेंज पहले कहाँ पर जाएगा, यहाँ पर जाएगा, जो ये इस अकाउंट का ओरिजिनल होल्डर होगा, है ना। तो फिर ये अगर देखे कॉन्फ्लिक्ट रह गया तो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। या तो आपको ये खुद ये वाला जो हेड है वो भी बोल सकता है कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करो, उसके बाद सब कुछ अपना काम करो, है ना। मैं इसको एक बार अपने इसको रिफ्रेश कर देता हूँ।
और रिफ्रेश करने के बाद अभी आप यहाँ पर देखिए जो Pull Request है यहाँ पर वन लिख गया है। पहले तो पहले ये जीरो था, अभी यहाँ पर वन आ चुका है ना। और fork में भी देखिए पहले ये जीरो था, अभी वन आ चुका है, क्योंकि एक यूजर ने आपकी इस रिपोजिटरी को fork किया तो यहाँ पर जो हेड है इस रिपोजिटरी का उसको सब कुछ यहाँ पर पता चलेगा। अब जैसे यहाँ पर एक Pull Request आई, इसको पता चल गया है, तो ये यहाँ पर इसको क्लिक करके देखेगा और फिर जब देखेगा तो यहाँ पर उसको ये वाला सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पर वो क्लिक करके देखेगा, जैसे यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया, अब क्लिक करने के बाद उसे सब कुछ पता चल जाएगा। यहाँ पर देखिए कि ये जो Pull Request थी ये कहाँ से आई है, ये देखिए यहाँ पर अकाउंट का सब नाम दिखा रहा है कि इस अकाउंट से आई है। और यहाँ पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ये बता रहा है कि कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, है ना। और फिर यहाँ पर commits में देखिए, यहाँ पर commits, commits में जाइए, जब आप commits में जाओगे तो यहाँ पर आपको सब कुछ ये हिस्ट्री भी दिखा देगा, ओके। और उसके बाद यहाँ पर चेक है और ये फाइल चेंज में जाइए, है ना। फाइल चेंज में जब जाएगा वो तो यहाँ पर दिखा रहा है जो भी प्लस से है वो सब कुछ दिखा रहा है कि वो, वो चीज़ें ऐड की गई हैं, ओके। दो लाइन का कोड जो कुछ भी है आपने चेंज किया होगा यहाँ पर वो सब कुछ दिखाएगा। ये बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने वाला काम नहीं है, इसको आप देख करके भी समझ सकते हो, है ना। अब जब इस अकाउंट होल्डर को लगेगा कि नहीं हाँ यार जो चेंज किया गया है वो रियली इंपॉर्टेंट है, ये चेंज हमें चाहिए, तो ये जो चेंज है जस्ट फॉर टेस्टिंग वाला जो हमने ऐड किया था ये अभी इस रिपोजिटरी में नहीं है, है ना। आप देखिए मैं इसको फिर से ओपन करता हूँ और यहाँ रीडमी फाइल को ओपन करिए, आप देखिए यहाँ पर एक ही लाइन का कोड यहाँ पर ये दिख रहा है। तो ये Pull Request में जाएगा और उसको सब समझेगा कि हाँ यार सब कुछ सही है, यहाँ पर ओपन करके देख लेगा और यहाँ पर देखिए सब कुछ ये सब कुछ दिख रहा है, सब परफेक्ट है, है ना, है ना। और भी यहाँ पर कई सारी चीज़ें हो सकती हैं। यहाँ से ये बंदा क्या कर सकता है, रिप्लाई भी कर सकता है, है ना, कि भाई हम आपके चेंज को मर्ज नहीं कर सकते या आपका कोड इतना इफिशियंट नहीं है, तो यहाँ से ये रिप्लाई भी कर सकता है। या कुछ और चेंज अगर ये चाहता है, कुछ और यूज केसेस को उसी में हैंडल करवाना चाहता है, तो यहाँ से आपको वो रिटर्न में एक मैसेज भी भेज सकता है। तो फिर से आपको वो मैसेज आपको यहाँ पर मिल जाएगा इसी में Pull Request जब आप और यहीं पर मिलेगा जब आप यहाँ पर आओगे तो फिर से आप अपने कोड को रिजॉल्व करो, ऐड करो कोड को, कमिट करो, है ना। और जब आप कमिट कर दोगे तो फिर से आपको ये Pull Request जनरेट करने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर पहुंच जाएगा, ओके। अब जब यहाँ पर आएगा, अगर आपने सब कुछ सही किया है तो ये जो यूजर का अकाउंट होल्डर होगा वो आपके रिक्वेस्ट को सिंपली यहाँ पर पहले देखेगा कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है, और उसके बाद यहाँ से क्या लिखा देखिए, मर्ज Pull Request, मर्ज कर देगा और फिर कंफर्म मर्ज कर देगा, है ना, है ना। और फिर से आप यहाँ पर आइए, और जैसे ही वो यहाँ से मर्ज करेगा देखिए तो यहाँ पर ये टेस्टिंग वाला जो आपका कमिट था, ये कमिट कहाँ पर किया गया था, ये कमिट इस वाली ब्रांच पर किया गया था इस यूजर के द्वारा, लेकिन जब आपने उसके कोड को यहाँ पर मर्ज कर लिया तो यहाँ पर आ गया है। और रीडमी फाइल वैसे भी नीचे ओपन है, यहाँ पर देखिए एक लाइन का कोड यहाँ पर आ चुका है, है ना। तो ये कितना अमेजिंग है। आप इसका मतलब दूसरे की रिपोजिटरी को क्लोन करके उसमें कंट्रीब्यूट करके Pull Request जनरेट करके आप अपने चेंज्ड कोड को, जो भी कोड आपने ऐड किया उस कोड को आप दूसरे की रिपोजिटरी में पहुंचा दे रहे हो। तो इसका तरीका क्या होता है आपको पता चला कि अगर आपको दूसरे की रिपोजिटरी में क्लोन करना है तो पहले आप उसकी रिपोजिटरी को fork करिए। जब भी आप fork करोगे तो fork का मतलब होता है कि उसकी ये कॉपी आपके इस अकाउंट के लिए आ जाएगी, और जैसे उसकी कॉपी आपके अकाउंट के लिए आ गई आप कोड को इस फिर अपनी उसी रिपोजिटरी को क्लोन करो। यह ध्यान रखना, जो आपने fork किया, fork करने के बाद जो रिपोजिटरी आपके इस, इस, इस अकाउंट के लिए आई तो इसको आपको क्लोन करना है। ये ध्यान देना आपको, ये ध्यान देना आप, हाँ? आ, यहाँ पर देखिए जो हमने fork किया था रिपोजिटरी को, पजल गेम कोड, यही वाला हमने fork किया था, हाँ, है ना। तो आपने क्या किया था, आपने इसको क्लोन किया था। क्लोन करने के बाद इसमें आपने अपनी रिपोजिटरी में पुश किया और उसके बाद Pull Request जनरेट कर दी। देखिए Pull Request आपने जनरेट किया, Pull Request जनरेट होने के बाद वो रिक्वेस्ट कहाँ पर गई, इस अकाउंट को गई जहां से आपने क्लोन की, fork किया था, fork किया था, जो कुछ भी आपको बोलना है बोलिए। और फिर इस यूजर ने आपके कोड को रिव्यू किया, देखा सब कुछ सही है तो उसने मर्ज कर लिया। और जब उसने मर्ज कर लिया तो आप इस अकाउंट पर जाएंगे, इस वाले अकाउंट पर आप इस, इस अकाउंट के रीडमी फाइल को देखेंगे तो आपका कोड यहाँ पर दिख रहा है। तो I hope कि आपको ये forking का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। थोड़ा सा अगले वीडियो में हम और बात करेंगे कि ओपन सोर्स होते क्या हैं, है ना, तो उन सारी चीज़ों के बारे में थोड़ा सा हम लोग और समझेंगे। सो I hope आपको ये सारी समझ में आई होगी दोस्तों। Thank you so much.